हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल काना जी विदख्वाईश आज हम लड़ू गोपाल जी के लिए यह हैंडमेड बाटब बनाएंगे जो कि बनाने में काफी इजी है और देखने में बहुत ही जादा सुन्दर है तो चलिए देखते हैं हमें इसे बनाने के लिए क किन-किन चीजों की जरूरत रहेगी वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को सब्सक्राइब लाइक एंड शेर जरूर करें बैल आइकन को भी दबाएं ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आपको सबसे पहले मिल सकें त और यह हमने मिट्टी का बर्तन लिया है जो की मीडियम साइज का है और इसे बनाने के लिए हमें वाइट सिमेंट की ज़रूरत रहेगी पुटी जिसे बोलते हैं हम सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे उसके अंदर हमने फेविकोल लेना है यह हमने फेविको लिया है इसके अंदर हम कुछ पानी आड़ करेंगे फैवी कोल को पानी को अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें अब हमें इसके अंदर वाइट एक्रेलिक कलर एड़ करना है आप चाहें तो और कोई कलर भी आइड़ कर सकते हैं वाइट कलर को भी हम अच्छे से इसके साथ मिक्स कर लेंगे अगर आपके पास पीओपी के जिंगय पे सेरमिक पाउडर है तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं देखें ने कैसा पेस्ट रेडी कर लिया है तो चलिए अब हम इसे लगाते हैं यहां पे और यहां हमें वाइट कलर करना है हमें यह बेसे यहां लगाना है ऐसे लगाना है हमने ना जादा मोटी परत देनी है हमने ना ही जादा पतली देनी है इतना देना है कि हमारे मीरर्स इसके अंदर लग जाएं अहां बादा लगाना है झाल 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 तो चली अब हम इसे वाइट कलर से कलर कर लेते हैं यहां कलर करने भी हमने वाइट अक्रेली कलर ही लिया है दिखें यहां से कलर कर लिया है अब हम इसे बैक से कलर करेंगे हम ने से यहां से भी कलर कर लिया है यहां से भी कलर कर लिया है बैक साइट से भी और फ्रंट से भी अब हमें इसे 12 गंटे के लिए सूखने के लिए रख देंगे ये देखे हमारा बाद टब बनके बिल्कुल रेडी है देखे कितना सुन्दर लग रहा हमारा बाद टब देखे बाद टब के साथ मैंने काना जी के लिए इसमें मैं पानी लेती हूँ और इसमें मैं काना जी को बैठा कर नहलाती हूँ दिखें यह भी मैंने खुद रेडी किया है थैंक यू फॉर वोचिंग दिस वीडियो